जय श्री राधे दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे ठाकुर श्री कृष्ण जी को रास रचाने की ज़रूरत क्यों पड़ी और उन्होंने इतनी सारी गोपियों के साथ रास क्यों रचाया। इस बात को लेकर कई लोग बहुत गलत विचार रखते हैं अपने मन में हमारे ठाकुर जी के बारे में कि उन्होंने रास क्यों रचाया, उनके संग इतनी गोपियां क्यों रहती हैं। तो बिना उनके बारे में पढ़े सुने या जाने आप अपने मन में बिल्कुल भी गलत विचार मत लाइए। हमारे ठाकुर जी की हर लीला के पीछे कोई ना कोई कारण ज़रूर था। तो आप बिना किसी कथा को सुने या उनके बारे में जाने अपने मन में गलत विचार बिल्कुल मत लेके आइए। तो आज की वीडियो में हम यही चर्चा करेंगे कि ठाकुर जी को रास रचाने की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो ये वीडियो उन तक ज़रूर शेयर करें जो कि हमारे ठाकुर जी के बारे में गलत विचार रखते हैं कि उन्होंने रास क्यों रचाया। भगवान कृष्ण का गोपियों संग रास रचाने की कथा दुनिया भर में प्रसिद्ध है। श्री कृष्ण का हर स्वरूप, उनका हर रूप गोपियों को इतना प्रिय था कि वे कृष्ण से दूर ही नहीं रह सकती थी। वृंदावन की हर गली आज भी कृष्ण के रास की कहानियाँ बयां करती है। लेकिन सर्वप्रथम रास का आयोजन कैसे और किन परिस्थितियों में हुआ, रास का वास्तविक अर्थ क्या है, इससे जुड़ी लीला से बहुत कम लोग परिचित हैं। तो आज हम उन्हें वही बताने जा रहे हैं कि रास ठाकुर जी ने क्यों किया। दरअसल श्री कृष्ण द्वारा रचाया जाने वाला महारास सबसे पहले शरद पूर्णिमा की रात्रि को संपन्न हुआ, जिसका संबंध कामदेव द्वारा श्री कृष्ण को दी गई चुनौती से है। प्रेम और काम के देवता कामदेव ने जब अपने बाण से भगवान शिव का ध्यान भंग कर दिया तो उन्हें अपनी ताकत पर बहुत घमंड हुआ। जब माता सती की मृत्यु के पश्चात जब भगवान शिव संसार की मोह माया के बंधन से मुक्त होकर ध्यान में लीन हो गए थे, तब देवताओं के कहने पर कामदेव के बाण ने ही उन्हें पार्वती की ओर आकर्षित किया था। ध्यान भंग होने से क्रोधित भगवान शिव ने कामदेव को भस्म कर दिया था, परंतु कामदेव की पत्नी रति की विनती सुनकर भोलेनाथ ने उसे पुनः जीवन दान दिया। इस घटना के बाद कामदेव को अपने ऊपर गर्व हो गया कि वे किसी को भी काम के प्रति आस्था कर सकता है। इस घमंड के चलते उन्होंने एक बार श्री कृष्ण, जो कि वासना और काम जैसी किसी भी भावना से मुक्त हैं, उन्होंने श्री कृष्ण से कहा कि वे उन्हें वासना के बंधन से बांधकर ही रहेंगे। श्री कृष्ण ने भी उनकी चुनौती स्वीकार कर ली, परंतु इसके लिए भी कामदेव की एक शर्त थी। कामदेव ने कहा कि आश्विन माह की पूर्णिमा की रात वृंदावन के खूबसूरत जंगलों में आकर उन्हें स्वर्ग की अप्सराओं से भी सुंदर गोपियों के साथ आना होगा, जहां कामदेव के अनुकूल वातावरण भी हो, श्री कृष्ण ने कामदेव की यह बात मान ली और शरद पूर्णिमा की रात वृंदावन के रमणीय जंगल में पहुंचकर बांसुरी बजाने लगे। उनकी बांसुरी की सुरीली धुन सुनकर सभी गोपियां अपनी सुध-बुध खोकर श्री कृष्ण के पास पहुंच गई। उन सभी गोपियों के मन में श्री कृष्ण के नज़दीक जाने, उनसे प्रेम करने का भाव तो जागा, लेकिन यह पूरी तरह वासना रहित था। जो प्रेम दिल से किया जाता है उसमें वासना के लिए कोई जगह नहीं होती। उनके मन में सिर्फ और सिर्फ अपने श्री कृष्ण को पाने की इच्छा थी। सामान्य भाषा में काम क्रोध जैसे भाव जीवन के लिए सही नहीं माने जाते, लेकिन जब बात अपने आराध्य के नज़दीक जाने की हो तो कोई भी भाव गलत नहीं समझा जाता। श्री कृष्ण ने अपने हजारों रूप धरकर वहां मौजूद सभी गोपियों के साथ महारास रचाया, लेकिन एक क्षण के लिए भी उनके मन में वासना का प्रवेश नहीं हुआ। काम के देवता कामदेवता ने अपनी पूरी ताकत लगा दी, लेकिन श्री कृष्ण के भीतर वासना या काम जैसी किसी भी भावना को उत्पन्न करने में वे असफल रहे। चारों ओर अप्सराओं से भी खूबसूरत स्त्रियों से घिर जाने के बाद स्वयं को वासना से बचाकर रखने का कार्य तो हमारे ठाकुर श्री बांके बिहारी ही कर सकते हैं। उन्होंने महारास का आयोजन भी किया, लेकिन उस रास के दौरान अपने भीतर किसी भी तरह की वासना को उत्पन्न नहीं होने दिया। इस तरह भगवान श्री कृष्ण ने अपनी सभी गोपियों के साथ रास भी रचाया, उन्हें अपने समीप भी रखा और कामदेव से लगी शर्त भी जीत चुके थे। तो कामदेव के इस घमंड को तोड़ने के लिए हमारे ठाकुर श्री कृष्ण ने महारास किया। हमारे ठाकुर की हर लीला के पीछे कोई ना कोई वजह ज़रूर थी। तो आप प्लीज़ इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए, उन लोगों तक पहुंचाइए जिनके मन में अभी भी ये भावना रहती है कि हमारे ठाकुर जी ने क्यों रास रचाया। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस करें। राधे राधे दोस्तों, टेक केयर।